अब कंपाउन माइक्रोस्कोप में डाइग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है डाइग्राम हो गया ना दोस्तों डेरिवेशन की मेरी गारंटी है सिफ दो ट्राइंगल लगवाऊंगा डेरिवेशन को खतम कर देंगे अपन इस डाइग्राम को समाइडना जरूरी है सबसे पहले तो अबजेट को कहां रखा हुआ है अपन ने इसके फोकस के बाहर क्यों क्योंकि अब हम मैगनिफाइड करवाएंगे दो लेंसे से ये लेंस कहलाएगा अबजेक्टिव और ये लेंस कहलाएगा आईपीस तो अबजेक्ट से जैसे ही रेज चली एक रेपे तो कंट्रोल नहीं है ऑप्टिकल सेंटर से पास करा दो दूसरी रेज आएगी पैरलल पैरलल रे कहां से जाती है फोकस से इस पॉइंट पर दूरों इंटरसेट करेंग कि ये जो इमेज बन रही है ये इसके ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में बन जाए और जैसे ही इसके बीच में बनेगी हमें पता है वो सिंपल माइक्रोस्कूल वहला लॉजिक लग जाएगा वर्चुल इनलार्ज इमेज बन जाएगी तो इस अबजेक्ट की ये जो इमेज बन जाएगी और हम कहां पर इमेज बनाएंगे हम इसको लिख रहे है ये वी है बड़ तुम्हें भी पता है कि ये वी नहीं हम कहां बनाते है इसको दी पर वी बेसिकल इकोल टू डी है और अब ये जो हमारी आई पर एंगल सब्स्ट्रेंट करेगा ये बीटा कहला अब डाइग्राम में एक बार यहां तक का तो समझ में आ गया अब देखी ब्लेक से बनाया मैंने एक रे तो आपका इस पर कंट्रोल नहीं है जाने दो इस रे पर आपका कंट्रोल है पैरलल गई इसको डाइवर्ट करके पास करा दो यहां पर नहीं बनाओगे कोई नहीं भाया सब सही है सारे ओथर भी सही है यह इमेज की कोई भी लोकेशन हो सकती है यह तो वर्चुल इमेज है ना ऐसा लग रहा है वहाँ पर है है तो नहीं ना तो यह यहां पे भी लग सकता है यहां पे भी लग सकता है कहीं पे भी लग सकता है वर्चुल है अब अगर अपन B double dash OE ये triangle दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है अगर इस triangle को अपन देखें ये को derivation को आसान मनाने की कोशिश कर रहा है और कुछ ही नहीं कर रहा है आप इस beta के लिए ये triangle भी ले सकते हैं छोटा ये बड़ा triangle भी ले सकते हैं मैं बड़ा ले रहा हूँ derivation आसान हो जाता है simple microscope में अंदर वाला लिया था क्योंकि एक ही मेरे पास triangle लेना था मुझको फिर मुझे object को deeper रखना था अभी मैंने object को deeper रखा नहीं है रखता तो थोड़ा complex दिखता डाइग्राम इसलिए मैंने अभी उसको रखा नहीं है जब मैं alpha की बात करूँ है तब ही हम रखेंगे उसको सबसे पहले a double dash b double dash oe इस triangle से हम सबसे पहले निकालेंगे beta क्यों क्योंकि magnification का formula है beta by alpha last video में सिखाया था angular magnification because of microscope is जब object कहां पर हो lddv पर उस समय ते जो ice पर angle बना रही है वो angle कहलाता है beta visual angle और जब हमारी object रखी हो कहां पर lddv पर उस समय जो हमारी angle बनाती है हमारी ice पर उसको हम बोलते alpha जिन होने भी ये simple microscope का video नहीं देखा हो please उस video को देखिए उससे ये m is equal to beta by alpha का logic मैंने बहुत अच्छा समझाया है वो समझ में आ जाएगा तो ये बहुत आसान हो जाएगा नहीं तो भाया angular magnification के लिए ऐसा याद रखो जो image हमारी ice पर angle substraint कर रही है कहां पर जब रखी हो वो lddv पर least distance of distinct vision पर और alpha ये वो angle है जो object बना रही है जो कहां रखी होगी least distance of distinct vision पर simple microscope का video ज़रूर देखो बहुत clear हो जाएगा ये अब अपन आ जाते हैं अगर angle बहुत छोटा होता है तो beta can be written as 10 beta so m is equal to 10 beta by 10 alpha अब इस triangle में आ जाते हैं अब आती है बारी 10 alpha की 10 alpha निकालना है हमको तो उसके लिए फिर से अब triangle ढूड़ना पड़ेगा और पहले तो object को कहा रखना पड़ता है least distance of distinct vision पर तो भाईया object ये है इसको उठा कर रख दो ये है ना distance LTV इस object को उठा कर रख दो यहाँ पर मैं black pen से बनाता हूँ इसको ये मेरी रखी हुई है object a-b-double-double-double-चो ले चुका था अब ये जो object है कहां रखा मैंने माना है इसा कहां रखी हुई है LDDV पर तो ये जो angle बना रही है आई piece पर ये angle क्या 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 लाएगा alpha, visual angle हो गया alpha, so अब मुझे निकाल कर लेकर आना है इस alpha की value दिख रहा है direct, क्या दिख रहा है ये triangle दिख रहा है जैसे इस triangle को देखा हमने ये हमारे पास हो गया perpendicular ये हमारे पास बन गया base, OE, A double dash OE, A double dash बन गया minus D, value रखी 10 alpha is equals to A double dash B double dash by minus D अगर देखा जाए तो A double dash, B double dash object ही तो है, तो मैं इसको क्यों बार-बार ये लिखू, मैं इसको A B ही लिख देता हूँ, अगर मैं इसको A B ही लिख सकता हूँ, तो ये बन गई मेरी equation 3 एक second के लिए frame को pause करो note करो, और इसके बाद हम बढ़ते हैं आगे जैसे ही मैंने 10 beta और 10 alpha की values रखी हम एक काम और कर लेते हैं, 10 beta में जब हम U के साथ sign रख रहे हैं, ओ ये A double dash का sign रख रहे हैं, तो हम A double dash, B double dash का भी sign रख देते हैं क्योंकि ये तो नीचे की तरफ था तो negative होना चाहिए था, तो ये negative हो गया और ये हमारे पास positive है, ये इस तरफ opposite है ये negative होना चाहिए था, तो वो तो हमने सही रखा है, तो इसका मतलब ये एक negative extra बच रहे है, तो मेरे पास क्या आगया बच्चों यहाँ पे, negative A double dash B double dash upon minus D is equals to AB by minus D, again minus D cancel हुआ, ये क्या आगया, A double dash, B double dash upon AB, सबसे जादा tricky step यहाँ पर आती है देखो, initial image थी AB, final image थी A double dash, B double dash, बट बीच में एक और बनी थी न, A dash, B dash और actually में देखा जाए, तो इस lens के लिए ये object है ये image है, और size of image by size of object क्या बन जाता है magnification तो एक काम करते हैं, हम इसमें क्या करते हैं हमने इसमें A dash, B dash का multiply क्या, A dash, B dash का divide क्या क्यों किया, ताकि ये बन जाए size of image by size of object और इस वाले case के लिए भी आप गौर से देखो, A double dash, B double dash क्या है final image, A dash, B dash क्या है object, तो size of object upon size of image ये किस के लिए है, आईपीस के लिए ये image, ये object और A dash, B dash size of object for objective, और A B क्या है, size of object for objective तो आगया ना ये object size upon image size, object size upon image size, ये आगया किस के लिए ये आगया आईपीस के लिए और ये आगया हमारे पास objective के लिए, याने M E into M O, negative सिर्फ इसलिए आ रहा है क्योंकि एक बना रहा है real image, एक बना रहा है virtual, real बनता है तो magnification negative, virtual बनता है तो magnification positive, अब आपके पास तो formula है ना, magnifications के V by U, lens के linear magnification के formula का derivation, जरूर देखना बाबाजी पे चल्दी से इतना note कर लीजिए इस section को मैं रब करता हूँ जैसे ही मैंने ME और MO की values रखी, magnification V by U, अगर IPs के लिए बाब कर रहे हैं तो IPs के लिए image distance upon object distance, objective के लिए बाब कर रहे हैं तो object distance upon image distance, तो VO by UO into VE by UE, अब अगर हम देखें, तो हमारी final image बन रहे है, LDDV पर, तो VE, D के बराबन होगे, अगर मैं बोल रहा हूँ मेरी image बन रहे है LDDV पर, तो 1 upon FE is equals to 1 upon minus D, V की जगा पर, और U minus UE, जैसी value रखी, V की जगा पर minus D, क्योंकि LDDV पर बन रहे है, U की जगा पर minus UE, क्योंकि इस तरफ है, जैसे ही रखा, तो यह आजाएगा 1 upon FE, इस तरफ आया 1 by D, 1 by UE, मुझे इस formula में क्या चाहिए, मुझे चाहिए D by UE, तो मैंने पूरी equation में D का multiply कर दिया, जैसे ही करा तो D by FE, D by D, D by UE, D by UE मिल गया, D से D cancel हुआ, 1 plus D by FE, यह हमने simple microscope में भी किया है, D by UE की value इसमें रखें, जैसे ही value रखी, क्या मिला, minus VO upon UO, 1 plus D by FE, और यह हो गया हमारे पास, magnification का formula, कब, जब image कहां बन रही हो, LD, DV पर, अब आता है दूसरा किस, अब अगर मैं infinity पर final image बना हूँ, तो UE, FE के बराबर हो जाएगा, obviously जब यह image इसके focus पर होगी, तभी तो infinity पर image बनेगी, अगर मैंने रिखा, UE is equals to FE, so minus VO by UO, D by UE की जगा क्या आ जाएगा, FE आ जाएगा, और यह आगया अपने पास, magnification का formula, एक और information देना चाहता हूँ दोस्तों, अगर आप से कोई कहे, length of tube भी निकाल के लाईए, तो देखिए, जब हमारी image LD, DV पर बनती है, तो यह पूरी distance क्या है, VO, यह distance क्या है, UE, तो length of the tube क्या आ जाएगी, first case में जब LD, DV पर बन रहा है हमारा final image, VO plus UE, और याद रखो यह distance है, length है, इसलिए magnitude ले रहे हैं, इस case में क्या आ जाएगा हमारे पास, VO plus FP, क्योंकि UE तो किसके बराबर हो गया अब, FP के बराबर हो गया, यह आगी हमारे पास length of tube, और यह derivation हो गया, ब आज में नहीं आया हो, बिलकुल पूछिए, इस derivation में इतना ही जय हो,